Hello guys, welcome back to my channel. तो मैं फिर से आ गई हूँ रात के डिनर की तैयारी करने के लिए। तो आज मैं आपको पूरा डिनर नहीं दिखाऊंगी, आज मैं आपको एक स्पेसिफिक चीज़ दिखाऊंगी। जैसे कि मैं ये सब्जी बना रही हूँ, केले की सब्जी। ये मैंने इसे मिक्स कर लिया है, ऑयल गर्म हो रहा है हमारा। अब मैं ज़्यादा नहीं, थोड़े थोड़े करके मैं तलूँगी। तो चलो आपको दिखाती हूँ। यहाँ देखिए मैं इसे तल रही हूँ। फ्लेम मीडियम ही रखना है हमें। ये तो ऐसे भी आप खा सकते हो, बट मैं इसे थोड़ी सी ग्रेवी में डालूंगी। तो गाइज़ यहाँ पे देखिए मैंने सारे केलों को तल लिया है और यहाँ पे मैंने 3 बड़े टमाटर इससे ग्रेट किए, काटे नहीं है मैंने। ग्रेट करने से एक अच्छी सी फाइन प्यूरी बनती है। और इसी पे मैंने अदरक भी ग्रेट कर लिया और थोड़ी सी 2 मिर्च मैंने काटे। इसी की ग्रेवी बनाएंगे। टमाटर मैंने ज़्यादा इसलिए ग्रेट किया है क्योंकि अभी एक प्याज लहसुन तो पड़ नहीं रहा है, और दूसरी चीज़ कि ये जो केले की सब्ज़ी होती है ना, ये ग्रेवी बहुत ज़्यादा अब्जॉर्ब करती है, इसलिए मैंने 3 टमाटर लिया है। तो चलो फिर आपको दिखाते हैं। यहाँ पे पैन गरम हो रहा है, इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। तेल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें मैं डालूँगी एक चुटकी हींग, और ये मैंने लिया है जीरा, राई और सौंफ और थोड़ी सी मेथी, ये भी मैं डालूँगी। तो मैंने टमाटर की प्यूरी इसमें डाल दी और फिर मैं नमक, हल्दी पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, जीरा पाउडर डाल करके मिक्स किया है। और ये टमाटर बिल्कुल देसी था, तो जिसके वजह से थोड़ा ये खट्टा हो सकता है, इसलिए मैं एक चुटकी चीनी डालूंगी ताकि इसका टेस्ट बैलेंस हो जाए। क्योंकि सिर्फ टमाटर की प्यूरी रहती है तो थोड़ा खट्टा होने का चांसेस रहता है। तो अब इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा कसूरी मेथी।
कसूरी मेथी मैंने ऐड कर दिया है। जब ये ग्रेवी थोड़ी सी पक जाएगी फिर हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। और हाँ, ये थोड़े से बेसन बचे हुए हैं जो ये पकोड़े वाले थे, तो मैं हल्का सा पानी मिक्स करके मैं इसे भी इस ग्रेवी में डाल दूँगी ताकि ग्रेवी थोड़ी थिक भी हो जाए और टेस्ट भी अच्छा आए। मैंने इसमें मिक्स कर लिया, थोड़ी देर इसे ढक के पकने छोड़ देंगे। तो गाइस देखिए, ये सब्ज़ी हमारी बनके रेडी हो गई है। इसमें मैंने गरम मसाला भी डाल दिया, ये परफेक्ट हो गई है। तो गाइस डिनर बन के रेडी हो चुका है। मैं दिखाती हूँ आपको। मैंने आटा लगा के रख लिया, दाल, मिर्ची की चटनी मम्मी ने बनाई, ये साबुत भिंडी की सब्जी बनाई है मैंने थोड़ी सी, ये चावल बन रहे और ये रही सब्जी। पूरा किचन भी मैंने क्लीन कर दिया। तो कैसा लगा आपको मेरा वीडियो प्लीज़ बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.